कर्नाटक में 14 महीने पुराने जेडीएस कांग्रेस गठबंधन सरकार गिर गई। मंगलवार को कर्नाटक विधानसभा में विश्वास मत प्रस्ताव पर वोटिंग में एचडी कुमारस्वामी सरकार को 99 वोट मिले, जबकि बीजेपी के पक्ष में 105 वोट पड़े। विश्वास मत में जीत के बाद बीजेपी एमएलए में खुशी की लहर दौड़ गई और वो कैमरे पर विक्ट्री साइन दिखाते हुए नजर आए। येदियुरप्पा ने अमित शाह को एक चिट्ठी लिखते हुए कहा है कि आपके द्वारा अन्य पार्टी नेताओं और पार्टी से मिले समर्थन के लिए मैं हृदय से आपका धन्यवाद करता हूं और शुभकामनाएं देता हूं। इसी बीच कुमारस्वामी सरकार के गिरने के बाद बीजेपी कैंप में जोरदार जश्न मनाया जा रहा। पार्टी के विधायक रेणुकाचार्य ने रमाडा होटल के बाहर अपने समर्थकों के साथ ढोल की थाप पर जमकर ठुमके लगाए। पाकिस्तान के पीएम इमरान खान ने अपने मुल्क की आतंकी संगठनों की मौजूदगी स्वीकार कर ली है, लेकिन अपने इस दावे के साथ इमरान खान ने एक विवादित बयान भी दिया है। पुलवामा आतंकी हमले के बारे में इमरान खान ने कहा कि ये एक ऐसा मामला था जिसे स्थानीय आतंकियों ने अंजाम दिया। इमरान ने दावा किया कि जैश ए मोहम्मद ना सिर्फ पाकिस्तान में मौजूद है बल्कि कश्मीर में भी है और वहां से वो काम करता है। असम में हाहाकारी बाढ़ का कोहराम जारी। पानी के प्रचंड प्रहार से सूबे में मरने वालों का आंकड़ा 71 के पार पहुंचा। कुछ दिनों से बाढ़ के साथ मूसलाधार बारिश ने असम के ज्यादातर हिस्सों की मुश्किलें कई गुना बढ़ा दी। पिछले 24 घंटों से जारी बारिश की वजह से कई नए इलाकों में बाढ़ ने अपनी चपेट में ले लिया है। इसी बीच असम में हाहाकारी बाढ़ से बेघर लोगों की मदद के लिए बॉलीवुड सुपरस्टार अमिताभ बच्चन भी आगे आए। अमिताभ बच्चन ने ट्वीट कर लोगों से असम के बाढ़ पीड़ितों के लिए मदद मांगी है। हरियाणा सरकार ने हिसार रोड से रतिया रोड को मिलाने वाले बाईपास का निर्माण कार्य शुरू कर दिया है और इस लोक निर्माण विभाग के द्वारा ई टेंडर लगाया गया जो कि 2 अगस्त को खुलेगा। ये बाईपास कुल 58 करोड़ की लागत से बनेगा, जो कि 66 फुट चौड़ा बाईपास शहर को ट्रैफिक से भी निजात दिलाएगा। इस बाईपास की घोषणा 5 साल पहले हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने की थी। बाईपास रतिया रोड पर टोहाना की मारुति एजेंसी के सामने से शुरू होकर घोड़ा फार्म तक निकलेगा। पीडब्ल्यूडी से एसडीओ रामफल का कहना है कि इसका कार्य लगभग 1.5 साल में पूरा हो जाएगा। कांग्रेस नेता कुलदीप बिश्नोई के ठिकानों पर आयकर विभाग की छापेमारी मंगलवार देर रात 2 बजे तक भी जारी रही। मंगलवार सुबह से ही कांग्रेस नेता कुलदीप बिश्नोई के दिल्ली, हिसार और आदमपुर निवास पर छापेमारी हुई। हरियाणा की मुख्य सचिव केशनी आनंद अरोड़ा ने भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले की समीक्षा के लिए बैठक बुलाई।
बैठक की अध्यक्षता हरियाणा की 30वीं गवर्निंग बॉडी द्वारा की गई। आपको बता दें कि 14 नवंबर से नई दिल्ली में भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले का कार्यक्रम शुरू होने वाला है। Haryana News की खबर का बड़ा असर हुआ। रेवाड़ी में नाबालिग ऋतिक का बीपीएल कार्ड बनाया गया। सरकारी स्कूल में 7वीं कक्षा में पढ़ने वाले एक मासूम बच्चे की मां उसे बचपन में ही छोड़कर चली गई और कुछ वक्त बाद पिता का भी टीबी के चलते निधन हो गया था। सरकारी अधिकारियों ने बच्चे के बीपीएल कार्ड को भी रद्द कर दिया, जिसको लेकर बच्चों को परेशानियों का सामना करना पड़ा। इतना ही नहीं, ऋतिक हरियाणा का पहला ऐसा नाबालिग है जिसका विशेष बीपीएल कार्ड बनाया गया। आपको बता दें कि Haryana News ने खबर को प्रमुखता के साथ दिखाया था। पिछले दिनों हुई बारिश ने जहां लोगों को राहत दी, तो वहीं घरों और खेतों में खड़ी धान की फसल को भी प्रभावित कर दिया। बारिश ने सब्जियों के रेट को भी आसमान तक पहुंचा दिया है। सब्जी मंडी में अधिकतर सब्जियां कम मात्रा में पहुंच रही हैं, जिसके चलते सब्जियों के रेट एकदम से ऊंचाई पर पहुंच गए हैं। सब्जी मंडी में सब्जी के होलसेल विक्रेताओं ने बताया कि बारिश के कारण खेतों में खड़ी सब्जी खराब होने के चलते अब सब्जी में कमी आ रही है, जिसके चलते अब रेट पहले के मुकाबले दोगुने हो गए हैं। पिंजौर कालका रेलवे फाटक के पास होटल के कमरे में 18 साल के युवक का शव पंखे पर लटका हुआ मिला। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और घटनास्थल की जांच करने के बाद शव को पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया। Central board of direct taxes ने इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने की अंतिम तारीख 31 जुलाई से 31 अगस्त तक बढ़ा दी है। बता दें कि आईटीआर फॉर्म फाइल करने की अंतिम तारीख 31 अगस्त के बाद इसे फाइल करने पर जुर्माना भी देना पड़ सकता है। वर्ल्ड कप के बाद चयनकर्ता भारतीय टीम में बदलाव कर रहे हैं और खराब प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों को बाहर का रास्ता दिखा रहे हैं। टीम इंडिया में मनीष पांडे, केदार जाधव, केएल राहुल और रिद्धिमान साहा को आखिरी मौका मिला। अगर इनके प्रदर्शन में सुधार नहीं आया तो भविष्य में इनका पत्ता काट दिया जाएगा। फिल्म अभिनेत्री विद्या बालन ने भी अब फिल्म निर्माता बनने का फैसला कर लिया और अब वो यूटीवी के संस्थापक रहे रोनी स्क्रूवाला के साथ मिलकर एक शॉर्ट फिल्म बनाने जा रही हैं, जिसका नाम नटखट है। मशहूर अमेरिकी टेनिस प्लेयर एलिसन रिस्क ने स्टीफन अमृतराज से शादी रचाई है और शादी के बाद वो बॉलीवुड गाने पर ठुमके लगाती हुई दिखाई दी।
अपनी शादी पर एलिसन ने बार बार देखो के गाने नचले सारे बंठन के पर काफी तैयारी के साथ डांस किया, जिस पर सानिया मिर्जा ने अपनी प्रतिक्रिया दी और सोशल मीडिया पर जमकर लाइक किया जा रहा है। बॉलीवुड की रोमांचक जोड़ी रणबीर और आलिया जल्द ही शादी करने वाले हैं। दोनों स्टार्स 2020 तक शादी करने वाले हैं। ऋषि कपूर सितंबर के महीने में अपना इलाज कराकर न्यूयॉर्क से इंडिया वापस लौट सकते हैं। आने के बाद आलिया और रणबीर की शादी की डेट फाइनल की जाएगी।